विंदावन के तीन सबसे चमतकारी को रहसे मैं स्थान नमबर त्री विंदावन और तुलसी का रहसे दोस्तों विंदावन यानि कि तुलसी का वन कहते हैं कि यहाँ पर तुलसी के दो पौधे एक साथ लगी हैं राध के समय जब राधा और प्रिष्णा रास रचाते हैं तो ये तुलसी के पौधे गोपिया बनकर उनके साथ नाचते हैं नमबर टू रंग महल प्रश्लिक कहानी के अनुसार व्रिंदा मन में प्रति दिन मंदिर की अंदर स्थित रंग महल में राधा कृष्णा का बिस्तर लगा दिया जाता है और पुरा रंग महल सजा दिया जाता है तथा राधा जी का श्रिंगार सामान रख कर मंदिर के दरवा आजे खोले जाते हैं तो सारा सामान अस्त्वियस्त मिलता है मानेता है कि रात्री में राधा कृष्णा आकर इस सामान का उप्योग करते हैं नमबर वन दोस्तों व्रिंदावन में श्रीकृष्ण का एक ऐसा भी मंदिर मौजूद है जो अपने आपी खुलता और बंध हो जाता है पर इसके पीछे का क्या रहसे है यह आज तक कोई नहीं जान पाया है आपको क्या लगता है कि आखिर इस मंदिर के खुलने और बंध हो करने का रहसे क्या है और कोई आश्ता किसे क्यों नहीं जान पाया है अपनी वी कमेंट में जरूर बताइएगा और आप भी श्रीकृष्ण में विश्वास रखते हैं तो जै श्रीकृष्ण जरूर लिखिएगा और ऐसे ही इंट्रस्टिंग और फैक्स वीडियो को देखन मिलेंगे हमारे न्यू और इंट्रस्टिंग फैक्स वीडियो में जै श्रीकृष्णा